भागते दौड़ते और तनाव युक्त जिंदगी लोगों के जीवन का हिस्सा बन गई है, लेकिन उससे कैसे मुक्ति मिले, क्या करें, उसके लिए आज मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं समरजीत सिंह जी। समर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
Doctor Samarjeet Singh ji के बारे में मैं आपको बता दूं, ये एक योग टीचर हैं और योगा सिखाते हैं। योग के बारे में आज हमको बताएंगे कि कैसे योगा करें और हम स्वस्थ रहें और तनाव मुक्त रहें। समर जी, सबसे पहले तो मेरा सवाल आपसे ये है कि योग है क्या?
योग शब्द जो है संस्कृत की कहें युज धातु से बना हुआ है, उसमें घ्रह प्रत्यय लगा के योग शब्द का निर्माण हुआ है। और इसके रचयिता हैं महर्षि पतंजलि जी, जिनके द्वारा रचित है योग। और उनका योग जो शुरुआत करते हैं योग की, उसमें सबसे पहला सबसे पहला सूत्र जो उन्होंने बताया है कि अथ योगानुशासनम,
हम्म।
मतलब योग करने के लिए पहले आप सबसे पहले आप अनुशासन में आ जाइए या अनुशासन में रहना सीखिए।
तो यहाँ पे अनुशासन का अर्थ सावधान और विश्राम वाला नहीं है, यहाँ पर अनुशासन जिंदगी का है।
नहीं नहीं, सावधान विश्राम वाला नहीं, जिंदगी का है और अनुशासन अपने ऊपर ही लेना है, मतलब मानसिक भी होना चाहिए, शारीरिक भी होना चाहिए।
जी। वो किस तरीके का, कि समय पर उठें, समय पर।
हाँ, मतलब अब वही अनुशासन का मतलब वहाँ योग के लिए अनुशासन बताया है, तो योग करने के लिए पहले हमें क्या करना होगा कि सबसे पहले तो सूर्योदय के पहले उठें, नित्य क्रियाएं जो भी हैं वो करें, उसके बाद किसी आसन में विराज हों।
जी, ब्रह्म मुहूर्त में, बिल्कुल।
वो अनुशासन का मतलब योग का अनुशासन वो है। उसके बाद जो है दूसरा सूत्र ने बताया जो योग की परिभाषा जो चलन में है और किसी से भी पूछेंगे तो शायद यही बोलेगा।
जी।
अनुशासन की बात तो बहुत कम करेंगे, पहले यही बोलेंगे योगस चित्तवृत्ति निरोध है, मतलब योग का अर्थ है चित्त की वृत्तियों का निरोध करना, बस हो गया योग।
जी। निरोध होना। जी।
योग का अर्थ यही बताया है, लेकिन उसके पहले जो अथ योगानुशासनम है उसको हम भूल जाते हैं, डायरेक्ट हम उसमें पहुंच जाते हैं।
हम्म। तो योग अनुशासन बहुत जरूरी है योग के।
बहुत जरूरी, बिना अनुशासन के आप योग करना संभव नहीं।
बिल्कुल। अब बात करते हैं कि योगा क्यों जरूरी है।
योगा जरूरी इसलिए है कि देखिए अभी जो वर्तमान में जैसी लाइफ स्टाइल हो गई है, चाहे वो आपका खाने पीने से लेके घूमना फिरना सब कुछ, उस, उसके लिए हमको फिट रखना, ठीक है, फिट रखना मतलब शारीरिक रूप से भी, मानसिक रूप से भी और आर्थिक रूप से, क्योंकि वो भी बहुत ज़रूर ज़रूरी है।
जी। हम्म। जी। <laughs> बिल्कुल, क्योंकि अगर मानसिक रूप से स्वस्थ रहेंगे, शारीरिक रूप से स्वस्थ रहेंगे तो जाहिर सी बात है कि काम ज़्यादा कर पाएंगे और आर्थिक मजबूत हो जाएंगे।
तो ज़्यादा कर पाएंगे, बिल्कुल, तो वो बहुत ज़रूरी है।
जी। तो अ, खास तौर पे देखा जाता है कि आपके पास भी जो लोग आते होंगे योग सीखने के लिए, योगा सीखने के लिए, तो प्रश्न एक ही चीज़ रहती है कि हम मोटे हो गए हैं, पतले कैसे हों?
जी।
सिर्फ एक ही सवाल लेके आपके पास लोग आते हैं ज़्यादातर।
बिल्कुल बिल्कुल। ज़्यादातर लोग
जी, और खास तौर पे महिलाएं।
महिलाएं <laughs> उनका क्वेश्चन ही यही रहता है कि वजन कितने दिन में कम होगा योगा से।
<laughs> जी। कम हो जाएगा जी।
तब हमारा क्वेश्चन होता है कि आपने इसके पहले और क्या क्या किया है वजन घटाने के लिए। तो कोई बताया जिम गए, वहाँ इतना घट गया, लेकिन फिर अचानक से बढ़ गया, बंद कर दिया, किसी ने कुछ, मतलब दुनिया भर के हथकंडे लोग अपनाते हैं, ऐसा नहीं है।
किसी ने नींबू पानी पी लिया, अपना लेते।
लेकिन योग में हमारा जो कहना है, वजन बहुत कम घटेगा, घटेगा ज़रूर, लेकिन आप चाहो कि जैसे जिम में जाके आपने रोज़ एक घंटे डेढ़ घंटे मेहनत की, पूरा डाइट फॉलो किया, घट गया दो किलो तीन किलो, योग में ऐसा बिल्कुल नहीं होगा।
जी। लेकिन कम होगा। योग आपको स्वस्थ रखेगा, वजन घटाने से कोई लेना देना नहीं है।
स्वस्थ वजन घटाएगा, लेकिन एकदम से नहीं कि जैसे आप बोलें कि एक महीने में कितना घट जाएगा, ऐसा नहीं संभव है। क्योंकि हम जैसे जिम में जो करते हैं वो यहाँ नहीं करा पाएंगे, ना आप कर पाओगे।
जी।
योग है क्या, शांति का विषय है,
जी।
शांति से करना है, एकदम आराम आराम से करते हैं तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन वजन भले नहीं घटे, बहुत सारी चीज़ें इम्प्रूव होती।
बिल्कुल, योग ज़रूरी है और तत्कालिक आपका वजन घटा दे, ये योग ने कभी नहीं कहा। इस बात का कोई प्रमाण भी आज तक नहीं आया कि योग आपने ज्वाइन किया और आपने एक महीने के अंदर अपना वजन घटा दिया हो।
नहीं, बिल्कुल नहीं।
लेकिन हाँ, योग क्रियाएं करने के बाद आपके शरीर में और जो दिक्कतें होती हैं वो योग बहुत जल्दी ठीक कर देता है। सर, ये जानना चाहूंगी कि जैसे सूर्य नमस्कार हम करते हैं, योग में बहुत महत्वपूर्ण आसन है, तो उससे क्या लाभ होते हैं और कितने आसन एक सूर्य नमस्कार में होते हैं?
संतुलित करता है। देखिए, सूर्य नमस्कार सबसे पहली बात तो योग में नहीं है,
है ही नहीं।
ठीक है, वो अलग क्रिया है, योग अलग है।
जी। बिल्कुल।
तो
ये ये समझने वाली बात है। हम उसको एक ही अंग समझते हैं और हम लोगों को लगता है योग शुरू करने से पहले सूर्य नमस्कार करना बेहद ज़रूरी है या महत्वपूर्ण है शुरुआत के लिए।
नहीं <laughs> ज़रूरी तो नहीं कहेंगे, लेकिन ये है सूर्य नमस्कार जैसे मैंने पहले बताया था कि पूर्ण स्वस्थ जो व्यक्ति है, मतलब जैसे कि किसी को हार्ट हार्ट का कोई डिसीज नहीं है, है ना, जिनको स्पाइन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो लोग सूर्य नमस्कार करें, बहुत बहुत अच्छा है।
जी। हम्म।
कम समय अगर आपके पास है उसके लिए सूर्य नमस्कार बेस्ट है।
सूर्य नमस्कार करते वक्त कई आसन उसमें आ जाते हैं।
उसमें बारह मुद्राएं हैं सूर्य नमस्कार में।
अच्छा। वो कौन कौन सी हैं, थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे हमारे दर्शकों के लिए?
जैसे एक तो सबसे पहले मित्राय नमः है ऐसा, फिर पीछे ऐसे जाते हैं रवे नमः है, ऐसे फिर नीचे जाते हैं सूर्याय नमः है।
जी जी। जी। जी।
तो उसमें अपने योग के बहुत कई सारे आसन आ जाते हैं। जैसे पर्वत आसन करते हैं, पर्वतासन आ गया उसमें, अश्व संचालन आ गया, तो ऐसे करके बारह क्रियाएं उसमें हो जाती हैं योग की।
जी। जी। जी।
तो वो फायदेमंद तो बहुत है, लेकिन थोड़ा सा उसमें समझने की बात है कि अगर कोई वैसा पेशेंट है हार्ट का या स्पाइन का, तो वो बिना सलाह के बिल्कुल भी ना करे।
तो उसको नहीं करना चाहिए। आ, सर अभी की जो दिनचर्या रहती है और हम लोग अनहेल्दी फूड ही खा रहे हैं, कहीं कितना भी बचने की कोशिश करें लेकिन कहीं ना कहीं से केमिकल और ये सारी चीज़ें हमारी बॉडी में जाती हैं, जिसकी वजह से गैस्ट्रिक इश्यूज और एसिडिटी वाले इश्यूज और अल्सर जैसी प्रॉब्लम जो होती हैं वो बॉडी में बन जाती हैं।
जी। कुछ ना कुछ बिल्कुल। जी जी।
तो उनको कौन सा योगासन करना चाहिए?
उसके लिए स, अ, सबसे अच्छा है कि अगर आप योग में शुद्धि क्रियाएं अगर कहीं से सीख लेते हैं, तो जैसे कुंजल क्रिया हो गई,
जी। हम्म।
कुंजल क्रिया एसिडिटी के लिए, आपके कब्ज के लिए भी, और जो आपका टारगेट रहता है कि वजन घटाना है तो वो उसमें भी लाभकारी है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
और दूसरा आसन में जाएंगे तो सबसे सरल सबसे सरल आसन है वज्रासन।
अच्छा, वज्रासन कहा जाता है कि आ, सारे आसन खाने के बाद तुरंत नहीं लगा लगाने चाहिए, लेकिन वज्रासन आप कभी भी लगा सकते।
हाँ, ए, ए, कभी भी एक आसन ऐसा है ये वज्रासन जिसको आप खाने के तुरंत बाद ही लगाना है।
जी।
जिनको भी गैस का प्रॉब्लम है, कब्ज रहता है, एसिडिटी होता है, वो खाने के तुरंत बाद उस पर बैठ जाएं वज्रासन में।
वज्रासन की मुद्रा में बैठ जाए। जी।
और उसको बैठने के लिए भी ए, कोई ऐसा नहीं कहीं भी आप बैठ सकते हो, बिस्तर पे भी आप बैठना चाहो बिस्तर पे भी बैठ जाओ, थो, थोड़ा हार्ड होना चाहिए, कम से कम दस मिनट।
कितनी देर कितनी देर बैठना चाहिए इस जी।
वज्रासन में बैठने के लिए भी आपके घुटनों में दर्द नहीं होना चाहिए।
<laughs>
अगर घुटनों में दर्द है तो फिर वज्रासन
तो वज्रासन नहीं बैठना चाहिए।
नहीं बैठना चाहिए। अगर बैठते भी हैं तो फिर किसी के निर्देशन में बैठे, उसमें नीचे तकिया लगाइए, बीच में लगाइए, ऐसे करके। सबसे अच्छा आसन है। खाने के तुरंत बाद कर सकते हैं, दोपहर में भी, रात में भी। और उसको मतलब उसमें ऐसा है कि आप अपना कुछ जो भी काम करना हो, कुछ पढ़ना हो, कुछ किसी से बातें करना हो, वो भी करते रहो आप।
तो वज्रासन लगा के आप कुछ भी करिए बस।
बस बस आपको स्पाइन सीधी रखनी है, सीधे बैठना है, बाकी आप कुछ भी करते रहिए।
हम्म हम्म। अच्छा, आप स्पाइन की बात हम करते हैं, लोग घंटों बैठकर काम करते हैं तो स्पाइन में प्रॉब्लम आती है, नेक में इश्यूज आ जाते हैं, तो किस तरीके का आसन मुद्रा लगाएं कि ये समस्या दूर हो?
जी जी। जी जी। ये हमें हमारे एक गुरुजी हैं,
हम्म
उन्होंने बताया था कि सबसे जैसे अभी आठ घंटे दस घंटे सिटिंग वाला जॉब है, ठीक है, उसमें कई बार ऐसा होता है कि दो दो तीन तीन घंटे कंटिन्यू बैठे रहते हैं लैपटॉप या कंप्यूटर पे, तो उससे सिर तो अपना झुका ही रहता है, तो उससे क्या प्रॉब्लम होती है ज़्यादातर?
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। साइटिका और ये सब स्पॉन्डिलाइटिस हो जाता है।
स्पॉन्डिलाइटिस, है ना। तो उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना, ना अलग से समय निकालना है, ना सुबह ना शाम। जब भी आप अपने ऑफिस में बैठे बैठे हर घंटे या दो घंटे पे एक बार, पहली बात तो आप खड़े ज़रूर हो, आप भले इधर उधर मत जाइए, खड़े हो जाइए चेयर चेयर से, और थोड़ा सा स्ट्रेचिंग करिए,
हम्म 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 हम्म
ठीक है, एक मिनट के लिए, मात्र एक मिनट देना है, फिर आप बैठ जाइए।
हम्म हम्म हम्म
अगर आपको पानी पीना है तो किसी से ना मंगवा के स्वयं चले जाएं दस कदम, वहाँ से पानी पी के आ जाएं।
हम्म। पानी ले, बिल्कुल जी। मतलब बॉडी मूवमेंट रखना बहुत जरूरी है।
मूवमेंट, और आप चेयर पे अपने इसी चेयर पे बैठे बैठे हर दो घंटे में ये तो कर ही सकते हैं ऐसे, बस इसको ऐसे यहाँ एक मिनट दो मिनट जितना हो जाए यहाँ रोकिए।
हम्म हम्म। उतना करते रहना।
अगर नहीं हो पा रहा है एक मिनट, वापस आ जाइए, थोड़ा रेस्ट करिए, फिर से करिए। ये अगर आप हर दो घंटे में दो मिनट के लिए भी करते हैं आपको कभी स्पॉन्डिलाइटिस नहीं होगा। आप 12 घंटे भी काम करते रहेंगे, कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी।
बॉडी स्टिक हो जाती है, हैंड्स मूवमेंट्स नहीं होते, लेग मूवमेंट नहीं होते, लोग स्टिफ सी बॉडी हो जाती है और ख़ास तौर पे अब ये सर्दियाँ आ रही हैं, ऐसे में भी लोगों को ये परेशानी होती है।
सर जी जी।
तो ऐसे कौन से सूक्ष्म व्यायाम हैं जो हम बैठे-बैठे कर सकते हैं जिससे हमको आराम मिले बॉडी में, और अगर हमको योगा क्लासेस में भी जाना है तो किस तरीके के व्यायाम हमको ज़्यादा करने चाहिए?
अगर आप घर में कर सकते हैं या करना चाहते हैं तो आप बैठे बैठे योगासन, योग मैट ले लीजिए या जो भी हो आपके पास दरी वगैरह, उसको बिछा के आप अगर आधे घंटे चालीस मिनट भी देते हैं तो पर्याप्त है।
हम्म, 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 हम्म,
तो आप बैठे बैठे अगर नहीं ज़्यादा समय तो जैसे ये हाथ पैर का मूवमेंट है, ये सब ऐसे ये करना है, ये ऐसे कर लीजिए।
हम्म, हम्म।
लेकिन भाई ये धैर्य की बात है, थोड़ा
<laughs> थोड़ा आराम से करना है, हम्म, हम्म,
आराम से करना है, एकदम हड़बड़ी में नहीं। और जब करते हैं तो हमारा ध्यान जो चीज़ हम कर रहे होंगे वहाँ लगाना है,
हम्म, हम्म,
तो क्योंकि हमको उसको चेक करना है कि हम ये कर रहे हैं तो इससे कहाँ कहाँ खिंचाव हो रहा है, कहाँ तनाव हो रहा है, तभी हम उसके फ़ायदे नुकसान समझ पाते हैं।
हम्म,
ये ये सब आप चेयर पे भी बैठे बैठे कर सकते हैं, अगर नीचे बैठते हैं तब तो बहुत अच्छी बात है।
हम्म, हम्म।
तो ये सब पाँच दस मिनट सूक्ष्म व्यायाम है। और वही जो शुरू में चर्चा हुई कि सूर्य नमस्कार, अगर आपको ऐसी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, दस मिनट सूर्य नमस्कार कर लीजिए।
तो पूरी, पूरे दिन की एनर्जी और पूरी बॉडी का रिलैक्स आपको उतने में मिल जाएगा।
जी।
डॉक्टर समरजीत सिंह जी हमको बता रहे हैं योग क्या है और योग में अनुशासन कितना ज़रूरी है। आगे भी समरजीत सिंह जी से बात करेंगे, तब तक के लिए एक छोटा सा विराम।
अच्छा, मस्ती और मुझसे। कौन कहता है पनीर सीधा साधा होता है? ये ना तो सीधा है ना सादा, चटपटा है। नया Milk Magic healthy cube bites spice infused paneer. खाओ कभी भी कहीं भी। Milk Magic healthy cube bites, paneer पे अब मस्ती चढ़ गई।
ब्रेक के बाद आपका फिर स्वागत है और डॉक्टर समरजीत सिंह जी हमको बता रहे हैं कि योग क्यों ज़रूरी है। अगर एक घंटे में योग की बात करूं कि एक घंटा बहुत सीरियस वे में हमको योग करना है, कौन-कौन से आसन हमको करने चाहिए जो हमारी पूरी बॉडी के एक-एक पार्ट को भी आराम दें और पूरे दिन की एनर्जी भी हमको मिल जाए?
जी। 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 एक तो हो गया अपना सूर्य नमस्कार,
जी।
पाँच मिनट अगर आपने सूर्य नमस्कार कर लिया, उसके बाद आप जैसे सीधे लेट के शुरुआत करते हैं आसन करने की, या पहले सूर्य नमस्कार जो लोग नहीं करते वो थोड़ा सा सूक्ष्म व्यायाम कर लें, ये हाथ पैर के ये करके और अपना सीधे लेट जाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
सीधे लेट के कुछ आसनों के मैं नाम बता देता हूँ, जैसे अर्धहलासन है, तो आपको अगर जैसे साइटिका का पेन होता है, आपने बोला था, तो साइटिका के पेन में भी अर्धहलासन बहुत लाभकारी है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
अर्धहलासन मतलब पूरा एक पैर उठाना है अपन को, 90 डिग्री तक लाना है और वहाँ कुछ देर रोकने के पश्चात वापस धीरे धीरे वापस आना है, दूसरा पैर करना है।
जी। हम्म। हम्म। तो ये साइटिका में आराम।
साइटिका के लिए भी है।
जी।
दूसरा आपका जो फैट है, ये ये भी थोड़ा हाँ कम करने में मदद करता है।
जी। तो ये बेली फैट कम कर देगा।
फिर आ गया पवन मुक्तासन, वो अब नाम से ही थोड़ा सा वैसा है, तो पवन मुक्तासन से आपका जो कब्ज का प्रॉब्लम रहता है, गैस एसिडिटी वगैरह रहती है, उसके लिए फ़ायदेमंद है।
हम्म। जो गैस की प्रॉब्लम है वो रिलीज। जी। जी।
ठीक है, अब आ जाते हैं अपन सेतुबंध आसन।
जी।
उसमें क्या करते हैं, दोनों पैर मोड़ के और कमर को उठाते हैं, तो उससे क्या होता है, हमारे पैरों पे स्ट्रेंथ आती है और शोल्डर पे आता है, क्योंकि शोल्डर पे वजन लेते हैं तो शोल्डर भी खुलते हैं, और हमारी कमर दर्द के लिए सबसे अच्छा आसन सेतुबंध, कमर दर्द में भी बहुत लाभकारी।
जी। और शोल्डर पे आता है। जी। जी।
उसके बाद आ जाएंगे अपन सरल आसन में, तो मरकट आसन, मतलब अब उसको कहेंगे क्रोकोडाइल।
क्रोकोडाइल आसन।
उसमें दोनों पैर मोड़ के साइड में ले जाते हैं, उसके अपोजिट सिर करते हैं। वो वो पूरी स्पाइन का आ, हाँ वो ज, जैसे अपन कहेंगे कि कपड़े निचोड़ते हैं ना, वैसा काम करता है।
मतलब बॉडी को मूव कर देते हैं, आधी बॉडी इधर है तो आधी बॉडी इधर है। बिल्कुल।
वो स्पाइन की एक्सरसाइज के लिए सबसे अच्छा आसन और सबसे सरल भी है।
जरूरी। जी। हम्म।
ये हो गया। और इसके बाद अगर थोड़ा सा नौकासन कर लें,
जी।
और अगर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है सर्वांगासन कर लें।
जी।
सर्वांगासन मतलब आसनों का राजा। सर्वांगासन सभी अंगों का व्यायाम उससे हो जाता है, अगर सही तरीके से करते हैं तो।
तो
और उसको रोकना भी कम से कम दो से तीन मिनट, लेकिन वो अभ्यास की बात है, बिना किसी के निर्देशन के वो नहीं करना।
नहीं करना चाहिए।
बस ऐसे ही पेट के बल लेट के भी आ जाएंगे अपन तो शलभासन हो गया जैसे, सब ये सब सरल आसन है। दोनों पैर एक साथ उठाना, जिनका नहीं उठता वो एक एक पैर उठाएंगे, वो भी साइटिका के लिए है।
हम्म।
और इसके बाद पेट पे नौकासन है, उससे वजन भी कम होता है और थोड़ा सा ब्रीदिंग कैपेसिटी भी बढ़ती है।
हम्म। तो नौका आसन दो तरीके से, एक पेट के बल, एक पीठ के बल, दोनों के लाभ एक जैसे ही हैं?
एक पेट पे, हाँ जी, हाँ, वो फॉरवर्ड बेंडिंग है जो सीधे लेट के करते हैं, ठीक है, जो उल्टा लेट के करते हैं वो बैकवर्ड बेंडिंग है।
जी। जी। ओके।
तो वो है दोनों स्पाइन के लिए ही, स्पाइन और हाँ बेली फैट के लिए।
बेली फैट के लिए हैं। जी। तो आगे और कौन से आसन हैं जो और?
हम्म। और जैसे नौकासन हो गया, फिर आपका आ गया भुजंगासन।
जी।
भुजंगासन के भी प्रकार हैं, तो सरल भुजंगासन करें सबसे अच्छा।
हम्म। हम्म।
थोड़ा सा हाथ मोड़ के बिना किसी सपोर्ट के जितना उठ जाए सामने से अपन को सर्प की तरह उठना है, ऊपर जितनी देर रोक सकते हैं रोकिए, उससे पूरी स्पाइन की मसाज करता है वो।
हम्म। जी।
तो स्पाइन के लिए भी आसन है और उससे भी कमर दर्द में भी लाभकारी है भुजंगासन। उसके बाद उसी में धनुरासन हो जाएगा।
एक बहुत कॉमन आसन है जो नॉर्मली लोग घर में करते हैं और जिस कर सकते हैं।
करते हैं, सब कर सकते हैं,
एक सर कपालभाति, अनुलोम विलोम और आपका अ, कुछ आसन ऐसे रहते हैं जिनको लोग करते रहते हैं कभी भी कहीं भी, तो उनकी सही क्रिया असल में लोगों को नहीं मालूम होती कि किस तरीके से करनी चाहिए।
करते रहते हैं। हम्म, कपालभाति तो देखिए प्राणायाम में नहीं आता, वो शुद्धि क्रियाओं के अंतर्गत आता है, वो एक क्रिया है।
जी। जी।
तो उसको करने के लिए पेट एकदम खाली होना चाहिए, पहली बात।
जी।
दूसरी बात, सही तरीके से हो रहा है कि नहीं वो हमें पता होना चाहिए, और नहीं तो आप दिन भर करते रहो कोई फायदा नहीं होने वाला।
जी। हम्म।
जैसे अभी आप देखो रोड में चलते फिरते भी कई लोग करते रहते हैं, चलते रहते हैं और कपालभाति उनका चलता रहता है, हैं?
हम्म। <laughs> जी, मैं इसी, मेरा सवाल इसीलिए था कि लोग जब तब देखो तब कपालभाति कर रहे हैं, मगर क्या वो सही कर रहे हैं? क्या उससे लाभ होगा?
नहीं, सही तो बोल ही नहीं सकते, क्योंकि आसन करने के लिए भी एक
हम्म। समय सीमा होती है।
समय सीमा भी और दूसरा एक स्थान होना चाहिए ना।
जी। हम्म।
आसन, आसन होना चाहिए, आसन मतलब बिछाने का, प्रॉपर बैठे, स्पाइन सीधी होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अब ऐसा थोड़ी चलते फिरते कुछ भी कर रहे हैं,
जी।
कोई पुलिये में बैठ के भी बहुत लोग करते रहते हैं।
जी। अभी अ, सर कोरोना के बाद से लोगों के लंग्स इन्फेक्ट इन्फेक्टिव हुए और भी कई सांस लेने में दिक्कतें हुई, तो कौन सा आसन है जो हमारे लंग्स को भी मजबूत करे और सांसें भी शुद्ध करे और सांस रोकने की भी क्षमता बढ़े उसमें?
जी। जी। तो सबसे पहले तो देखिए श्वास के लिए जो लंग्स के लिए बोल रही हैं उसके लिए तो सबसे बेस्ट है प्राणायाम।
जी।
प्राणायाम में जैसे आपका हो गया नाड़ी शोधन, ठीक है, अनुलोम विलोम जिसको बोलते हैं, वो भी लंग्स की कैपेसिटी बढ़ाने के लिए है।
जी।
और अनुलोम विलोम का मुख्य जो फायदा है वो ये है कि वो हमारा ब्लड को प्यूरिफाई करता है,
जी।
मतलब इसीलिए उसको दूसरा नाम भी नाड़ी शोधन दिया कि जितनी भी नाड़ियां हैं उन सब का रक्त शुद्ध करता है वो।
हम्म। जी।
तो जब ब्लड शुद्ध होगा तो स्वाभाविक है कि लंग्स की कैपेसिटी बढ़ेगी।
उसको
अगर संचार हमारा ब्लड का बराबर होगा शरीर में तो निश्चित रूप से फायदा होगा।
जी। जी। उसको करने का भी कोई तरीका है कि सिक्स की काउंटिंग तक सांस लेनी है, फिर ट्वेल्व की काउंटिंग तक रोक?
वो हाँ, वो देखिए रेशियो है उसका एक कि अगर आप दो सेकंड सांस ले रहे हैं तो उसको चार सेकंड में निकालना है, मतलब छोड़ने का टाइम डबल करना है।
जी। हम्म। जी। जी।
और अगर रोकते भी हैं, वो पूरक कुंभक रेचक ऐसे योग की भाषा में है, तो पूरक मतलब सांस लेना, कुंभक मतलब रोकना और रेचक मतलब छोड़ना।
रोकते भी हैं क्या सांस को? हम्म। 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 जी। मतलब दो मिनट दो सेकंड ली है तो दो सेकंड चार सेकंड रोकनी है।
नहीं, पूरक वन फोर टू का रेशियो होगा फिर।
ओके।
जैसे अगर आपने एक सेकंड सांस ली तो उसको चार सेकंड रोकना है, दो सेकंड में बाहर करना है।
हाँ। हम्म।
तो वो उनके लिए है जो बच्चे कोर्स करने के लिए आए, ठीक है, उनको किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं है, उनके लिए है।
हम्म हम्म। उनके लिए है।
और कोई भी कर सकता है, लेकिन जैसे अभी मान लीजिए हार्ट पेशेंट है, उसको हम अगर इस विधि से कराते हैं कि दो सेकंड लीजिए फिर आठ सेकंड रोकिए, तो आठ सेकंड आप सोचो वो रोकेगा तो उसको क्या होगा।
हम्म। हम्म। हार्ट हार्ट में इशू आएगा।
तो इसलिए अगर सहज उससे करना है तो आप पूरक और रेचक लेना और छोड़ना सबसे बढ़िया।
तो सांस लीजिए और छोड़िए। जी। जी। बच्चों की बात करें, बच्चों की बात यहाँ पर आई है तो एकाग्रता की बहुत कमी हो गई है बच्चों में, कंसंट्रेशन बहुत कम है। और पढ़ाई और स्पोर्ट्स जैसे पहले होता था, बच्चों के पास मैदान है और खेलने के लिए घंटों उनके पास समय है, लेकिन अब ना वो समय बचा है और ना मैदान बचे हैं, एकाग्रता की बहुत कमी है।
जी जी।
तो कैसा, कौन सा आसन बच्चों से लगवाएं घर में वो स्वस्थ रहें, एकाग्रचित रहें?
<laughs> घर में तो देखिए ऐसा है कि जितने भी अभी तक पेरेंट्स मिले हैं,
हम्म।
सबका ये कहना है तो बच्चे सुनते नहीं हैं कि आगे का जो भविष्य है बच्चों का, ये जो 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 आप समस्याओं के बारे में बोल रही हैं कि ये सब समस्याएं हैं और आगे इनको बढ़ते ही जाना है, उसी के लिए योग विषय उसमें जोड़ा गया है फाउंडेशन कोर्स में कि बच्चे कुछ जाने, समझें और करें।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो बच्चों के लिए सबसे अच्छा है कंसंट्रेशन के लिए, जैसे प्राणायाम में भ्रामरी हो गया, कुछ नहीं करना आपको, बस सीधे बैठना है, आंख बंद करके और माँ का उच्चारण करना है, ओम चैंटिंग हो गई।
हम्म। हम्म।
और अगर ज़्यादा और करना चाहते हैं तो अपना अनुलोम विलोम हो गया, कपालभाति हो गई, ये सब कर सकते हैं,
हम्म। ये बच्चों से कराए जा सकते हैं
आसानी से कराया जा सकता है और ये इंटरेस्टिंग भी है,
जी। बच्चे इसको मज़े मज़े में कर सकते हैं।
मज़े में कर सकते हैं।
अच्छा, बच्चों की बात से अब हम सीधे बुजुर्गों की बात पर आते हैं। बुजुर्गों की स्थिति ये हो जाती है कि वो किसी को घुटने में दर्द है, किसी को पीठ में दर्द है, लेकिन हड्डियां भी बहुत कमज़ोर होती जाती है उम्र के साथ।
जी जी जी।
ऐसे में वो सारे योगासन नहीं कर पाते, मगर चूंकि इसी ज़िंदगी में उन्होंने भी बहुत सारे केमिकल और ये सारी चीज़ों का सेवन किया होगा पूरी लाइफ में खाते पीते, तो क्या करें कि कम से कम वो अपने हाथों पैरों पर चलते रहें?
हम्म। जी जी जी। देखिए, बुजुर्गों के लिए योग हमारा सबके लिए,
जी।
सब कोई कर सकता है, यथासंभव जितनी आपके पास शक्ति है, जैसा आप कर पा रहे हैं वैसा कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप आप तो बिस्तर पे लेट के भी योग कर लो।
हम्म।
बुजुर्गों की जहाँ तक बात है तो आप बिस्तर पे लेटे लेटे जो सूक्ष्म है हम बैठ के कर रहे हैं, वो अपना लेटे लेटे कर सकते हैं
जो वो आसानी से कर सकते हैं वो करें, और और जिसमें समस्या उनके शरीर में आ रही हो उसको जबरदस्ती ना करें।
आसानी से, जबरदस्ती बिल्कुल नहीं, जबरदस्ती शब्द ही नहीं है।
जी। किस तरीके की समस्याएं रहती हैं जो लोग लोगों को, किसी को घुटने में दिक्कत है, किसी को बैकबोन में प्रॉब्लम है, सिटिंग में दिक्कत है, लोग घंटों बैठ के बारह-बारह, चौदह-चौदह घंटे कंप्यूटर पे बैठ के काम करते हैं, तो इस तरीके की समस्याओं के लिए किस तरीके के Yog Sadhna करनी चाहिए?
जी जी जी। देखिए, सबसे पहले तो ये है कि हर व्यक्ति को,
जी।
हम काम करते हैं किसके लिए? पैसा कमाने के लिए, जीविका के लिए, जिससे जीवन चले, बच्चे अच्छे स्कूल में पढ़ें, ठीक है, हम कपड़े पहने, घूमने फिरने जाएं,
जी, जीविका के लिए, जी। बिल्कुल, लाइफ स्टाइल एक मेंटेन रहे।
ठीक है, उसके लिए करता है।
तो योग इसलिए भी करना चाहिए कि हमारा जो मानसिक स्तर है, अगर वो व्यवस्थित रहेगा, ठीक रहेगा, तो हम उसके आगे भी बढ़ जाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब ठीक रहेगा तो काम करने में भी मन लगेगा, एनर्जी लेवल बढ़ेगा।
बिल्कुल। जी। जी।
योग का काम है आपको संतुलित करना, वो हर स्तर को मेंटेन करता है, मानसिक हो, शारीरिक हो, आध्यात्मिक हो, सभी को मेंटेन करता है योग।
जी। अ, सर एक अभी दर्शकों को एक थोड़ा सा वो भी हो जाए कि योग आइकॉन बने हुए हैं बाबा रामदेव और शिल्पा शेट्टी।
हम्म हम्म।
तो शिल्पा शेट्टी जो हैं वो लोगों को बड़ा प्रेरित करती हैं ज़ीरो फिगर के लिए, और बाबा रामदेव तो फिर आड़े टेढ़े होके पूरी बॉडी को ऐसा बता देते हैं कि योग करिए तो आप रबड़ की तरह बन जाएंगे। तो ये कब तक और कितना लंबा समय तक योग करने के बाद आप इस तरीके से इन परिस्थितियों में आ सकते हैं?
देखिए, उसमें दो कंडीशन है कि एक तो आप या तो पूरी तरह से जब आप स्वस्थ होंगे, ठीक है, और एक एज फैक्टर भी है।
जी। जी। जी।
आपको किसी प्रकार की कोई बीमारी नहीं है तो आप छः महीने में वैसा बन जाएंगे जैसे बाबा जी बनाना चाह रहे हैं, ठीक है, वैसा बन जाएंगे।
बनाना चाहते हैं, बिल्कुल।
और अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो वैसा बनने के लिए बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है।
धीरे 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 धीरे।
जैसे अभी आपने बोला कि स्पाइन का प्रॉब्लम है, जिनको भी स्पाइन का प्रॉब्लम है वो फॉरवर्ड बेंडिंग कोई भी आसन नहीं कर पाएगा।
हम्म। हम्म।
तो जब वो आसन कर ही नहीं पाएगा तो वो ऐसा कैसे बन पाएगा?
अच्छा, एक चीज़ और देखी गई है कि योग करने आए हैं, एक घंटे की क्लास ली है और मतलब योगा करके आ रहे हैं कि अब हम कोई समस्या नहीं होगी, और जाते ही नाश्ता करते हैं समोसे और कचौड़ी का। तो क्या ये फर्क आता है बॉडी में, इस चीज़ से असर पड़ता है, नुकसानदायक है ये चीज़ें?
हाँ। नहीं, देखिए, नुकसानदायक तो है ही है। अब तो सभी को मालूम है कि बाहर का खाना नुकसानदायक होगा ही, क्योंकि उसमें समोसा खाते हैं जैसे, उसमें कितना मैदा, फिर ऊपर से तेल।
जी। जी। हम शुरू से एक संतुलन की और एक डिसिप्लिन की बात करते आ रहे हैं, तो योग से संबंधित ये भी एक तरीके से अनुशासन में ही आता है कि क्या खाएं क्या ना खाएं।
हम्म? हाँ, अनुशासन में, हाँ वही अनुशासन की इसीलिए बात की गई है सबसे पहले कि पहले आप अपने आप को अनुशासित कर लो, मतलब हर तरीके से कंट्रोल कर लो, तब आप योग में आगे कदम बढ़ाइए।
जी। जी। हम्म।
अगर महर्षि पतंजलि जी ने जैसा बताया है कि इसके बाद ये स्टेप बाय, जैसे अष्टांग योग का नाम दिया है, आठ अंग बताए हैं, ठीक है, यम यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि, पूरा प्रोसेस है, सीढ़ियों उधर सीढ़ी चढ़ना है, एकदम से नहीं।
जी। हम्म। जी।
लेकिन अभी क्या हो रहा है, हमें तत्कालिक लाभ चाहिए, तो योग में पहुंचे तो सीधा कहाँ पहुंच गए? तीसरे अंग पे, आसन, और चौथे में प्राणायाम, बस।
बिल्कुल।
क्योंकि वो हमें, उससे हमें कुछ फ़ायदा मिल रहा है, हमें समझ में भी आता है, इसलिए हम उसको पकड़े हुए हैं। पहले के दो छोड़ दिया जो बहुत ज़रूरी है और बहुत कठिन भी
जी।
कठिन है, इसलिए उनको हम छोड़ देते हैं, सीधा अपने लक्ष्य पे बढ़ते हैं। आसन करना है, प्राणायाम करना है,
जो आसानी से हो सके वो करें।
बस।
आजकल योग में करतब लोग बहुत करने लगे हैं।
<laughs> अब
<laughs> तो उस पे मैं आपसे ज़रूर कहूँगी कि दर्शकों को बताएं कि लोग उसको योग आसन बहुत शांति और बहुत मानसिक तनाव से दूर रखने के लिए किए जाते हैं और करतब से थोड़ा बचें।
करतब से बचे, लेकिन वो सब लोग नहीं करते। अभी देखिए जैसे योग के अब कंपटीशन भी होने लगे, ठीक है, अभी अभी राज्य स्तरीय था, इंटरनेशनल भी होता है, तो उसमें वो सब उन विद्यार्थियों के लिए है जो योग के क्षेत्र में कोर्स कर रहे हैं, प्रशिक्षण ले रहे हैं, उनको चूंकि दिखाना भी है और वो दिखा भी सकते हैं, कर भी सकते हैं, उनका देख के हमको ऐसा नहीं करना,
जी जी। प्रशिक्षण ले रहे हो जो। जी। हम्म।
क्योंकि वो आ, किसी कुशल शिक्षक के निर्देशन में करते हैं ऐसा, तो वो कर सकते हैं। अभी योग का कंपटीशन आप देखोगे तो आश्चर्यचकित हो जाओगे। मतलब जैसे वो बात हो रही थी ना कि रबड़ बना देते हैं, रबड़ बना देते हैं, बिल्कुल सही बोला है, वो सब उन बच्चों के लिए है जिनकी एक एज लिमिट है कि इक्कीस साल तक के बच्चे ही इसमें लिए जाएंगे, उनके लिए।
जी। हम्म। बिल्कुल।
हमको अपने आप को रबर नहीं बनाना ना।
बिल्कुल। अब हड्डियां किस उम्र में किस काबिल रह गई हैं उस हिसाब से ही काम करना है।
हाँ, क्योंकि हमारी जैसी शक्ति है ना, उस हिसाब से हमको चलना है।
जी। तो ये सुन रहे थे आप डॉक्टर समरजीत सिंह जी को, जो हमें बता रहे थे योगा क्यों जरूरी है, योगा में कौन-कौन से आसन लगाए जाएं, महिलाएं क्या करें कि उनका बेली फैट कम हो जाए, बच्चे क्या करें कि एकाग्रता के साथ वो पढ़ाई कर सके और बुजुर्ग क्या करें कि वो दूसरों पे आश्रित ना होकर खुद अपने हाथों पैरों पर चल सके। हम ऐसे ही मिलते रहेंगे आपके साथ, आप बने रहिए दखल न्यूज पर।
वो खबरें जो आपके काम की हैं। वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले।
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। दखल न्यूज़।
आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।